Hello friends, welcome to Gate Smasher. The topic is symmetric key cryptography. तो सिमेट्रिक की का मतलब क्या है? सेम की, मतलब एक ही की यूज करते हैं हम। एक की का मतलब है कि let's say sender want to send a message to receiver. तो हमने पहले डिस्कस किया था कि सेंडर और रिसीवर हमेशा अनसिक्योर चैनल को यूज करते हैं। जैसे हम लोग अगर हम इंटरनेट को यूज कर रहे हैं, that is what unsecure channel. अब इस अनसिक्योर चैनल का मतलब क्या है कि हमारा और रिसीवर के बीच में कोई डेडिकेटेड लाइन नहीं है, डेडिकेटेड लिंक नहीं है। हमने अगर यहां से कैलिफोर्निया मैसेज भेजना है तो मेरे को ऑब्वियसली पता है कि यहां से कैलिफोर्निया डायरेक्ट लाइन थोड़ी ना कि मेरे घर से एक वायर जाती है जो कैलिफोर्निया तक। हम तो अनसिक्योर चैनल को यूज कर रहे हैं। इवन हमें यह भी नहीं पता कि हमारे सिस्टम से जब मैसेज निकलेगा तो नेक्स्ट किस नोड पे जाएगा। तो इस अनसिक्योर चैनल को अगर हम यूज कर रहे हैं तो हम मैसेज को नॉर्मल प्लेन टेक्स्ट में नहीं भेजते, तो हम उस मैसेज को एनक्रिप्ट करते हैं with a key. Let's say अगर मैं मैसेज को एनक्रिप्ट कर रहा हूं with key K one, let's say K one key जो है हमारे पास अलग अलग symmetric key algorithms हैं। सिमेट्रिक की का मतलब same key, D E S, triple D E S, A E S, data encryption standard, data encryption standard, ऐसी ट्रिपल डी ई एस है, ए ई एस है, एडवांस्ड encryption स्टैंडर्ड। तो ये अलग अलग मेथड जो है वो रियल लाइफ में यूज होते हैं। डी ई एस में छप्पन बिट की, छप्पन बिट्स की की यूज होती है, ट्रिपल डी ई एस में एक सौ बानवे, ए ई एस में अलग अलग वर्जन है, मिनिमम जो है एक सौ अट्ठाईस और मैक्सिमम दो सौ छप्पन बिट की की यूज होती है। अगर मैं बात करूं छप्पन बिट मतलब two raise to power fifty six possibilities है। अगर कोई बंदा ब्रूट फोर्स मेथड लगा रहा है, ब्रूट फोर्स का मतलब है जीरो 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 से लेके वन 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 सारे सारे के सारे परमुटेशन अगर वो चेक कर रहा है तो इतनी वैल्यूज उसको चेक करनी पड़ेंगी। तो की का मतलब है कि हम जिस की से मैसेज को एनक्रिप्ट कर रहे हैं और उसको हम साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट कर रहे हैं, और ये साइफर टेक्स्ट मैंने रिसीवर को भेज दिया, तो रिसीवर उसको क्या करेगा, डिक्रिप्ट। रिसीवर उस सी को लेगा और सेम की को K one K one की को यूज किया था encryption के लिए, के वन की को यूज करें decryption के लिए, और दोबारा उसको एम में कन्वर्ट करके रीड कर लेगा। तो ये एक्चुअल में फंडा किसका है, सिमेट्रिक की का। सिमेट्रिक की वैसे तो इजी मेथड है और एसिमेट्रिक से पहले का मेथड है, मतलब हम इसको पहले जो है सिमेट्रिक की का मेथड आया, लेकिन इसमें जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो क्या है, की एक्सचेंज। की एक्सचेंज का मतलब है कि let's say अगर मैं अपने घर पे लॉक लगा के चला गया और let's say थोड़ी देर बाद किसी ने आना है और उसने अगर अनलॉक करना है तो उसको वही की चाहिए जिससे मैंने लॉक लगाया था। अब यहाँ पे ये केस भी हो सकता है कि डुप्लीकेट कीज है, कि एक की उसके पास है एक मेरे पास है। अगर हम उस केस को निकाल दें, let's say एक ही की है, उस लॉक को लॉक करने के लिए और अनलॉक करने के लिए एक की है, और मैंने लॉक लगा के अगर मैं चला गया, वो उसको कैसे अनलॉक करेगा।
या तो मैं लॉक लगा के चाबी लॉक में ही छोड़ दूं, तो फिर लॉक लगाया ही क्यों, या फिर मैं उस बंदे को चाबी दे के आऊं, तो चाबी दे के आने में ऑब्वियस ही बात है मैंने किसी टाइम पे निकलना था, मैं पहले उसको चाबी दे के आऊंगा, की दे के आऊंगा, नो। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा चैलेंज है सिमेट्रिक की में वो क्या है, की एक्सचेंज का, कि जिस बंदे को मैसेज भेज रहे हैं उस बंदे को की भी तो देनी पड़ेगी, और की मैसेज के साथ दे नहीं सकते। अगर मैं मैसेज के साथ की भी दे देता हूं तो फायदा क्या, कोई भी उस की को यूज करके अनलॉक कर लेगा। तो यहाँ पे यही सबसे बड़ा चैलेंज है। उसके लिए अलग अलग मेथड्स हम यूज करते हैं, जैसे डेफी हेलमैन एक मेथड है जिससे हम सिक्योरली कीज को आपस में एक्सचेंज करते हैं, और ये रियल लाइफ मेथड्स हैं जो encryption मेथड्स हैं जो यूज करते हैं सिमेट्रिक की के मेथड को। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो यही है कि हम एक की को यूज करते हैं और जो चैलेंज क्या है। इसके अलावा एक और क्वेश्चन जो है वो गेट के एग्जाम में भी आया हुआ है और इवन यूजीसी नेट में भी आया हुआ है। Let's say कि अगर हमारे पास चार डिवाइसेस आपस में कनेक्टेड हैं, अगर हमारे पास चार डिवाइसेस आपस में कनेक्टेड हैं तो हमें कितनी सिमेट्रिक कीज की जरूरत पड़ेगी। जैसे अगर दो डिवाइसेस आपस में कनेक्टेड है तो कितनी कीज चाहिए, एक, क्योंकि जिस की से सेंडर एनक्रिप्ट कर रहा है उस की से रिसीवर डिक्रिप्ट कर रहा है। लेकिन अगर रिसीवर भी कुछ मैसेज भेजना चाहता है तो वो सेम की से यूज कर लेंगे, मतलब सेम की दोनों में यूज हो जाएगी। लेकिन अगर नंबर ऑफ नोड्स है चार तो मेरे को कितनी कीज चाहिए, तो इस केस में मेरे को कितनी कीज चाहिए, N C two. This is the formula, this is actually the formula of complete graph also, कि number of edges in complete graph. N के एन क्या है यहाँ पे, number of vertex, number of vertex. तो अगर हम इस ग्राफ की बात करें या let's say कि हमारे पास चार नोड्स हैं, चार डिवाइसेस हैं, D one, D two, D three, D four, तो ये चार डिवाइसेस आपस में कैसे कनेक्ट हो सकते हैं, मैक्सिमम कितनी हो सकता है, डी वन डी टू ऐसे कनेक्टेड हो, इस तरीके से वो कनेक्ट हो सकते हैं। तो डी वन और डी टू के बीच में एक की होगी, एक की यहां, एक की यहां, एक यहां, और इसके अलावा दो कीज यहां, मतलब कितनी कीज चाहिए, सिक्स। तो इस मेथड से अगर आपसे पूछ लें कितने भी नंबर ऑफ डिवाइसेस को पूछ सकते हैं, let's say twenty devices are connected with each other, तो ट्वेंटी डिवाइसेस के लिए मेरे को कितनी मैक्सिमम सिमेट्रिक कीज चाहिए, ट्वेंटी सी टू। तो ये फॉर्मूला जो है आप याद रखना, और इससे ज्यादा जो है आपको करने की जरूरत नहीं है। This is more than enough for the U G C NET exam and GATE exam. हाँ, इसके अलावा हम डी ई एस के बारे में थोड़ा पढ़ सकते हैं कि डी ई एस में कौन कौन से स्टेप्स हैं, कैसे वो encryption करता है, but this is the basic introduction of symmetric key cryptography. Thank you.